नमस्कार, आप देख रहे हैं समाचार इंडिया, मैं छूं आपा दगड़ी Arun नेगी। साथ ही स्वागत है आपका हमारा खास कार्यक्रम PahadKiBaat में। PahadKiBaat में आज हम बात कर ला गैरसैंण राजधानी का बारे में। आजकल Samachar India की टीम लोगों दड़ी बात करनी चाहिए, ये टीम में हम खुद भी जाना चाह, लोगों की राय लेना चाह, लोगों से जानने की कोशिश चाह करना कि उस राजधानी का बारे में क्या सोचते हैं कि देहरादून राजधानी बनो या गैरसैंण राजधानी बनो। ये विषय में हम बहुत सारा लोगों दड़ी बात करी, वो की राय आपने जरूर दिखौला। लेकिन वैसे पहले हम बात करता आरटीआई संशोधन BILL 2019 का बारे में। आरटीआई संशोधन BILL 2019 राज्यसभा लोकसभा दुई जगह पेश हुई और दुई जगह पास भी हुई। सरकार का, अ, जो ये बिल अमेंडमेंट जो बिल सरकार ने पेश करी, ये बिल का खातिर विपक्ष की पार्टी छन वो सब अपनो विरोध जताना छा। जितना भी सामाजिक कार्यकर्ता छन, अ, जितना भी बुद्धिजीवी लोग छन या पूर्व का जो सूचना आयुक्त छन, उन सबन विरोध जताए कि सरकार तय ये बिल में संशोधन नहीं करियो छन। अब वो लोग किले विरोध जताना छा, आपने ये की भी वजह बता देना। नए संशोधन का बाद क्या होलू कि नए संशोधन जब हो जालू ये बिल में, ये नए संशोधन जो अब पास हो गया, अब ये में केवल, अ, जो राष्ट्रपति के, अ, मोहर और सिग्नेचर बाकी रहा छन। ये संशोधन का बाद अब केंद्र और राज्य स्तर का जितना भी सूचना आयुक्त छन वो की शर्त और सेवाएं जितना भी होली वो को अब सब केंद्र सरकार तय कर ली। केंद्र सरकार का जो ये नए संशोधन का बाद अब की होलू को जो जितना भी सूचना आयुक्त छन, पहले यो की पावर है सुप्रीम कोर्ट का जज का बराबर, लेकिन अब वो भी खत्म हो जाली। विपक्ष का कार्यकर्ता आरोप लगाना छन कि वो की पावर जब खत्म हो जाली, वो की सेवा जब, अ, केंद्र की सरकार तय कर ली, तो सरकार का बारे में वो कन के स्पष्ट जानकारी दिला, ये कि मनसा पर लोग सवाल उठाना छन। पहले ये बिल में जब 2005 में ये बिल पास हुए छो तो वे बिल का बाद कई घोटाला उजागर हुए, सरकार की कई गलत नीतियों को भी सामने है। ये बिल बनी इली छो कि जो आम जनता छो सरकार का जो काम करने का तरीका छन, सरकार क्या करनी चाहिए, क्या घोटाला चलना छन, क्या करना को पैसा का होना चाहिए, ये सब जानकारी सरकार में मांगदा छा। और जो सूचना आयुक्त छा वो जानकारी देना भी छा, क्योंकि वो लोग क्या क्या दबाव में काम नहीं करता छा। लेकिन अब जो लोग तर्क देना छन कि ये में अमेंडमेंट नहीं होनी चाहिए, तो तर्क देने को वजह ये च कि अगर ये में संशोधन हो जालो और केंद्र सरकार ये तय अपने अंडर में ले ली, केंद्र सरकार ही वो की सेवा अगर तय कर ली, केंद्र सरकार ही अगर वो त-, वो की सेवा तय कर ली, वो का पैसा दे ली, वो तो ट्रांसफर से लेकर जितना भी चीज़ अगर केंद्र सरकार का अधीन में वो लोग आ जाला, तो जाहिर सी बात है कि वो केंद्र सरकार का दबाव में ही अपनी जानकारी दिला और हो सकता कि कोई सूचना मांगने पर वो सूचना नहीं मिलो, जका कारण से कि यो पूर्व आरटीआई कानून ही धज हुए जालू। जो आरटीआई कानून की जो मेन धारणा है सूचना का अधिकार की, जो सूचना मांगने की, वो धारणा ही खत्म हो जाली। विपक्ष का लोगों का साथ साथ यूपीए की पूर्व जो चेयरपर्सन छन सोनिया गांधी छन, अ, अन्ना हजारे जी छन, जो लोकपाल का खातिर बहुत बड़ो आंदोलन करी छो, निखिल डे जी छन जो कि सूचना का अधिकार जब ये कानून बनी छो उन भी वे में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाए छे, उन भी अपनी जानकारी साझा करी छे। वो भी वो सब लोग ये पर आरोप लगाना छन कि सरकार की मंशा बिल्कुल साफ नहीं छे, स्पष्ट नहीं छे और आरटीआई संशोधन का बाद हुआन की छे कि जितना भी चाहे हम राज्य सरकार की हो चाहे अपने केंद्र सरकार की हो, कोई भी घोटाला हो, कोई आरोप लगना होला तो हम वही जानकारी तो नहीं ली सकता।
तो 22 जुलाई को एक लोकसभा में बिल पास हुआ और वो बिल था आरटीआई में संशोधन का।
अब इस संशोधन में आरटीआई के कुछ सेक्शनों में बदलाव की मांग की गई है, जिसको विपक्ष ने पूरे विरोध से अपने नकार दिया है। लेकिन फिर भी ये सरकार द्वारा लोकसभा में पास हुआ, उसके बाद गुरुवार को ये राज्यसभा में भी पास हो गया। यहाँ तक कि कयास ये लगाए जा रहे थे कि ये जो बिल है इसको विपक्ष से पूरा विरोध मिलेगा और जो बाकी की पार्टीज़ हैं, जो बाकी की तमाम पार्टियां हैं, वो इसका पूरा विरोध करेंगी और इस बिल को पास होने से रोकने में थोड़ी मदद करेंगी। लेकिन जहां देखा गया और जो पार्टीज़ थी वो भारतीय जनता पार्टी के साथ कुछ पार्टी ने मिलकर इस बिल को पास कराने में सहयोग दिया, जैसे बीजेडी और पीडीपी, तमाम ऐसी पार्टियां और रही जो BJP के पक्ष में आई इस बिल को लेकर। हालांकि उसके बाद से ही इसको लेकर कई कयास लगाए जा रहे हैं कि इससे जो सूचना का अधिकार है वो कमज़ोर होएगा और तमाम जो अलग-अलग पार्टीज़ हैं जो विरोध में हैं इसके, वो लगातार बवाल मचा रही है कि ये जो संशोधन लाया गया है इस बिल में वो कहीं ना कहीं केंद्र सरकार अपने फ़ायदे के लिए ला रही है। इसी को लेकर आज हमारे साथ मौजूद हैं अमर सिंह कश्यप, जो कि एक rti karyakarta हैं। आज उन्हीं से थोड़े बहुत जानकारी लेंगे और उन्हीं से जानेंगे कि क्या जो ये बिल पास हुआ है इसको लेकर आगे जो वो क्या सोचते हैं और क्या ये सही है जो इसमें संशोधन हुआ है या नहीं। तो अमर सिंह जी, स्वागत है आपका समाचार इंडिया में।
मैं सबसे पहले तो समाचार इंडिया का धन्यवाद करना चाहूँगा, इस डिबेट में मुझे शामिल कराया। देखिए, ये जो आरटीआई कानून में जो संशोधन हुआ है, इस संशोधन के पीछे सरकार की मंशा जो भी रही हो, लेकिन कहीं ना कहीं यह जो सूचना आयुक्त हैं उसकी जो प्रबंधन को जो तय करते हैं, धारा 16 राज्य में देखती थी और धारा 13 केंद्र शासन में देखती थी।
जी। जी।
तो ये जो धारा 13 का जो संशोधन और धारा 16 का जो संशोधन है, ये सरकार की शायद जो भी मंशा रही हो संसद में इसे पास कराने के लिए जो भी मतलब इसमें रखा गया हो, लेकिन कहीं ना कहीं मेरा अपना व्यक्तिगत मानना है कि सूचना आयुक्तों के लिए यह दबाव भरा संशोधन होगा और इससे सूचना आयुक्तों की कार्यशैली बदलेगी और इससे कहीं ना कहीं एक जो विपक्ष, सशक्त विपक्ष नहीं है पूरे मत के साथ इस समय भाजपा की सरकार है, जो सशक्त विपक्ष होता तो शायद इसमें और ये कानून का संशोधन नहीं कर पाते, क्योंकि इसकी मूल भावना में भी लिखा गया था कानून की कि आपको जो भी अमेंडमेंट कराने हैं वो दो साल के भीतर करा लीजिए, उसके बाद आप इसमें छेड़छाड़ नहीं कर पाएंगे।
जी। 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 जी।
लेकिन जब सरकारें बनती हैं, सरकारें इसके विषय में निर्णय लेती हैं तो कुछ व्यक्तिगत निर्णय भी अक्सर ले लेती है, जैसा कि एक यह निर्णय हुआ है, इसमें पूर्व की भांति चल रहा था सब कुछ, आज आयुक्तों की तनख्वाहों को लेकर इसमें जो अमेंडमेंट किया गया है वह मेरे लिए कम से कम स्वीकारने योग्य नहीं है, क्योंकि जैसा पहले चल रहा था उसमें आयुक्तों पर कोई दबाव नहीं था, वो पीआईओज़ के प्रति निर्णय ले रहे थे, जांच के आदेश दे रहे थे।
जी। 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 जी।
लेकिन अब मेरा मानना है कि अब पीआईओज़ थोड़ा जो है जिनका दबाव लाया जा सकता था वह स्वतंत्र होंगे और लोक सूचना आयुक्त जो हैं वो इससे दबाव में आएंगे।
जी। जी।
सरकार यदि चाहेगी तो उनका जो नीति निर्धारण है, जैसे कि उनकी एंड टाइम पर उन्हें पद से हटा देना या उन पर अन्य तरह के दबाव गालिब करके उनसे मनमाने कृत्य करा लेना, ऐसा सरकार की मंशा प्रतीत होती है और ऐसा हो भी सकता है।
जी। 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 जी।
यदि ना हो तो बेहतर होगा। उनके अधिकार वैसे ही रहने चाहिए जैसे पहले से थे। अधिकारों में कोई छेड़छाड़ ना हो। संशोधन यदि खाली तनख्वाहों तक सीमित है तो उसमें स्वीकार हो सकता है, लेकिन अगर कहीं आरटीआई कानून को दबाने की प्रक्रिया है तो उसे हम लोग स्वीकार नहीं करते हैं और विपक्ष भी स्वीकार नहीं कर रहा है।
जी।
तो मैं तो ये कहना चाहूँगा कि आरटीआई की मूल भावना से छेड़छाड़ ना हो। बाकी संशोधन सरकारें करती हैं, करती रहती हैं, इस पर मैं कोई विशेष टिप्पणी नहीं करना चाहूँगा।
हमारे साथ रामेश्वर मिश्रा जी मौजूद हैं, आइए उनसे पूछते हैं कि उनकी क्या राय है इस संशोधन बिल को लेकर।
देखिए, आरटीआई अपने में एक सशक्त और सख्त कानून पारित हुआ है और जाहिर सी बात है कि अगर जो लोग सत्ता में हैं, जब परिवार कोई बहुत बड़ा हो जाता है तो उसमें अच्छे लोग भी होते हैं, बुरे लोग भी होते हैं और यही चीज़ आरटीआई के अंदर हो रही है तो इस चीज़ को पारदर्शिता इस चीज़ से ख़त्म हो जाएगी कि अगर ये लोग इसमें चेंज करते हैं या किसी प्रकार का वो लाते हैं तो उस चीज़ से इस चीज़ की अपनी जो महत्व है इन चीज़ों में भी फ़र्क पड़ेगा। तो ये चीज़ नहीं होनी चाहिए। जब जैसे कि अभी अमर सिंह जी ने भी बताया और जैसे कि इसका वो है कि दो साल तक कोई भी इसमें होना चाहिए था, तो इस चीज़ को उस दायरे के तहत, उस नियम के तहत हो जाना चाहिए था। लेकिन अब इससे छेड़छाड़ करने का मतलब है कि उस चीज़ को आप कहीं ना कहीं प्रभावित कर रहे हैं।
जी।
उस चीज़ को आप प्रभावित करेंगे तो ये कानून पे प्रभाव पड़ेगा और आरटीआई अपने में जो आज की डेट में पारदर्शिता है उनमें भी फर्क पड़ेगा।
जी। जी बिल्कुल। इसी के बीच में एक छोटा सा सवाल ये भी आ रहा है कि जो विरोधी पार्टी हैं जिन्होंने वॉकआउट किया, जो CONGRESS के साथ और भी हैं, आरजेडी है और भी तमाम जो पार्टीज़ हैं जिन्होंने वॉकआउट करा इसको लेकर, तो उन्होंने जो ये चीज़ सोची होगी, उन्होंने ये चीज़ सोचकर ही वॉकआउट किया होगा, लेकिन जो बाकी के जो हैं, आपका क्या मानना है कि उनको भी इसको लेकर सोचना चाहिए था कि अभी इसको मंजूर नहीं होने देना चाहिए था, इस पे और विचार विमर्श होने की ज़रूरत थी?
देखिए, जब बहुमत में सत्ता होती है तो इसमें विचार विमर्श जैसा कोई मुद्दा नहीं जाता।
जी।
सरकार जैसा चाहे वैसा कानून पारित करा लेती है।
जी।
अभी वर्तमान में भाजपा की सरकार उसी रवैये पर चल भी रही है और वो फुल फ्लैश बहुमत में है, तो इसलिए किसी भी कानून को पास कराने में उन्हें कोई बड़ी दिक्कत नहीं आने वाली है और ये हो भी जाएगा क्योंकि इसमें महामहिम राष्ट्रपति जी की जो मंजूरी है वह रह गई है, बाकी शेष कानून पास हो चुका है।
जी। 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 जी।
जितना सरकारों ने काम करना था वह कर चुकी है। माननीय राष्ट्रपति जी के विवेक पर है कि वह इस कानून को किस नज़रिए से देखते हैं कि अमेंडमेंट हो या ना हो। तो अभी जो आप कह रहे हैं कि इसमें आयुक्तों से मनमाने ढंग से काम कराया जाएगा, ऐसा आपके चैनल के माध्यम से मुझे पता चल रहा है, तो यह कहीं ना कहीं दबाव वाला तो है, प्रेशराइज तो होंगे, क्योंकि इस समय पर उनकी जो नीतियां हैं वो स्वैच्छिक और स्वतंत्र रूप से कार्य करने की हैं।
जी, इसी इसी बीच मैं आपको रोकना चाहूँगा कि ये सिर्फ हमारा एक मानना है कि ऐसा कोई हमारे चैनल का ये द्वारा बताया या फिर ये ब्लेम नहीं लगाया जा रहा है कि सरकार ऐसी ही मंशा रखती है, लेकिन कहीं ना कहीं किसी ना किसी राज्य में, भारत बहुत बड़ा देश है, तो कहीं अगर ऐसे मामले उठकर आते हैं सामने तो ये एक सवाल खड़ा हो रहा है। इसीलिए मैंने ये बात कही कि विचार विमर्श करा जाए इसको लेकर कि आगे अगर ऐसी अगर कोई सवाल ऐसे जो अभी उठ रहे हैं कि बायस्ड हो सकता है या फिर केंद्र का उस पर हाथ रह सकता है, सूचना मैनिपुलेट करी जा सकती है, तो ऐसे तमाम जो चीज़ें हैं वो इसको लेकर उठ सकता है। तो इस वजह से मैं ये जानना चाहूँ कि विचार विमर्श जो है इसको सीधे पास ना करके राज्यसभा में इसके ऊपर थोड़ा सा अभी विपक्षी पार्टियों को, विपक्षी दलों को एक साथ होकर इसको थोड़ा आ, सदन में दोबारा इसको चर्चा पर रखना चाहिए था, मेरा ये मानना है। शायद
ठीक है, आपका मानना भी सही है, लेकिन मैं एक चीज़ बता दूं आपको कि आरटीआई कानून जब पास हुआ था तो उसमें यह लिख दिया गया था कि दो वर्ष तक आप इसमें जो चाहे संशोधन कर सकते हैं, दो वर्ष के बाद इसमें कोई भी संशोधन मान्य नहीं होगा। आज यह लगभग चौदहवें वर्ष में इसमें यह संशोधन कर रहे हैं, तो वैसे तो यह नीतिगत नहीं है, लेकिन नीतिगत बना दिया जाएगा, क्योंकि जहां बहुमत होता है वहां नीतियां अपने आप बना दी जाती हैं। अभी यह राष्ट्रपति जी के विवेक पर है और हमारे जो विपक्ष है उसके उस पर है कि भाई अगर विपक्ष चाहे तो इसमें एक और प्रस्ताव ला करके ये कह सकता है कि इस पर दोबारा चर्चा हो। जैसे पहले इसको लागू करने के समय दसों बार चर्चा हुई, कई बार संसद में पास हुआ, कई बार अमेंडमेंट किए गए, कई बार इस चीज़ को बदला गया। हमने उस समय पे भी बहुत सारे प्रयास किए कि कानून लागू हो और ऐसा कानून लागू हो कि निष्पक्ष हो। तो आज इसकी निष्पक्षता किसी से छिपी नहीं है। लोगों को बहुत सारी ऐसी जानकारियां मिली जो वो नहीं जान सकते थे, बहुत सारी ऐसी चीज़ें उन लोगों के सामने आई, इतना बड़ा भ्रष्टाचार खुला है, कहीं ना कहीं लोगों के अधिकारों की रक्षा इस कानून से हुई है, लोगों को अपने अधिकारों को जानने का मौका इस कानून से मिला है। इतना अच्छा कानून अगर बार बार अमेंडमेंट किया जाएगा तो जाहिर है इसे कमज़ोर करने की साजिश है जो केंद्र सरकार द्वारा की जा रही है, ऐसा मेरा भी मानना है।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया अमर सिंह जी। और इस संशोधन से इस कानून पर कमजोरी आएगी और ये कानून कमज़ोर होएगा, लेकिन फ़िलहाल भाजपा और जो तमाम पार्टीज़ उनके साथ हैं जो इस बिल के पक्ष में हैं, उनका यही मानना है कि इससे जो है बिल में और पारदर्शिता सामने आएगी। समाचार इंडिया, खबर से लेकर असर तक।
तो ये तो रहे आरटीआई की बात। अब बात करता हम गैरसैंण राजधानी की, जन कि हम उन, ये खबर का शुरू में आपने बताया छो कि हम आजकल मुहिम चलाना चाहें, वही मुहिम का तहत हम उन ब्याज कुछ लोगों द्वारा बात करी, कुछ लोग छा चमोली का, कुछ छा टिहरी का, कुछ उत्तरकाशी का, अलग अलग हिस्सों का लोग छा भी, भी हम और लोग द्वारा भी बात करला। उन लोगों द्वारा हम उन जब बात करी तो उन लोगों की यूँ मानना छो कि उत्तराखंड की राजधानी गैरसैंण में बनी चंदी। हाँ, लेकिन कुछ लोगों को तर्क यूँ भी छे कि उत्तराखंड की राजधानी देहरादून में ही हुई चंदी। जब देहरादून में राजधानी बहुत उन्नीस साल हो उन्नीस साल बिटिन देहरादून में लोग राजधानी के तौर पर देखना छन, तो एकदम से अगर राजधानी एक बिटिन पहाड़ों में भेजे जानी, गैरसैंण में भेजे जानी, तो यहाँ का लोग तभी निराशा होली, जो मैदानी क्षेत्र का लोग छन वो तभी निराशा होली। जबकि पहाड़ी क्षेत्र का जो लोग छन वो एक तर्क छ कि मैदानों में पहले बिटी बहुत विकास हुई छ, मैदानों में बढ़िया फ्लाईओवर बनना छन, सड़कें छन, हेलीकॉप्टर चलना छन, फ्लाइट छन, सब कुछ रेलवे लाइन छन, लेकिन आज भी पहाड़ों में बहुत सारी दिक्कतें छन, सड़क नहीं छन, स्कूलों में कॉपी किताब नहीं छन, फैकल्टी नहीं छन, हॉस्पिटलों में डॉक्टर नहीं छन, अच्छी खासी रोड रोजगार का कोई साधन नहीं छन, जैका कारण कि उत्तराखंड में लगभग बहुत हजारों की संख्या में गाँव खाली हुए गिन। एक रिपोर्ट है जहाँ कि चवालीस लाख लोगों का पहाड़ छोड़ने की बात भी सामने आई है। तो ये लोग ये बोल दें कि अगर पहाड़ में अगर कोई रोजगार को साधन हो और पहाड़ की राजधानी अगर गैरसैंण में बनाओ जाओ तो वैसे पहाड़ का क्षेत्र में पहाड़ी क्षेत्र से चाहे कुमाऊं की तरफ का हो चाहे गढ़वाल की तरफ का हो, वो में विकास होलू। वह का बाद वो जो जितना भी विकास की जो चीज़ है वो चीज़ भी है जाली। तो हम उनको कुछ लोग बात करी, आप भी सुना कि उन लोगों ने गैरसैंण का बारे में आप क्या क्या राय देने।
देखो, गैरसैंण राजधानी बननी चाहिए, क्योंकि जब उत्तराखंड आंदोलन लड़ा गया था तो इसकी राजधानी जो है गैरसैंण में ही नियुक्त, उस टाइम जो प्रस्ताव बना था कि राजधानी उत्तराखंड की गैरसैंण में ही होगी। और साथ ही गैरसैंण जो एक पूरे प्रदेश का जो बीच का हिस्सा है, जहाँ पे कुमाऊं से भी नज़दीक है और गढ़वाल मंडल से भी नज़दीक है, तो ये बीच के हिस्से में और साथ ही पहाड़ी क्षेत्र भी है, जिससे जो है चारों तरफ उत्तराखंड का विकास हो सके और मंत्री हमारे विधायक संतरियों को भी लगे कि पहाड़ में रहने वाले क्या कष्ट झेलते हैं, इसलिए गैरसैंण जो होना जरूरी है राजधानी का।
आप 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 उत्तरकाशी
जो देहरादून वाले हैं वो केवल राजनीतिक लोग हैं, जिन लोगों को जो है देहरादून सुविधाएं मिल जाती है, लेकिन जो आम पब्लिक है वो गैरसैंण के ही पक्ष में है कि राजधानी गैरसैंण ही होनी चाहिए।
हमारी तो मुख्य मांग थी वो आंदोलन के टाइम से। फिर भूमि का दोष होता है।
अभी अजय भट्ट जी का बयान आया संसद में कि हमारी गैरसैंण राजधानी बनने वाली, कुछ लोग कह रहे हैं कि उनके मुंह से गलती से निकल गया, लेकिन कुछ लोगों के अंदर उम्मीद भी जागी है। कल यहाँ पर एक धरना स्थल पर विशाल जनसभा भी हुई, एक पद यात्रा भी निकलने वाली, जगह जगह आंदोलन चल रहे हैं, तो क्या लग रहा है इस बार बन पाएगी दो हज़ार बाईस से पहले गैरसैंण राजधानी?
हाँ, बनेगी गैरसैंण राजधानी, जब तक नहीं बनेगी हम तो बैठे ही हैं यहाँ।
आप, आपका जिला कहाँ मूल निवासी?
चमोली।
तो चमोली के अलावा क्या आपको लग रहा है कि देहरादून के लोग समर्थन में आ पाएंगे गैरसैंण राजधानी के लिए?
हाँ, कुछ लोग आएंगे समर्थन में, जिनको भावनाएं से जुड़े हैं लोग, पहाड़ की भावनाएं हैं।
मेरा नाम विक्रम भारती है, मैं रुद्रप्रयाग जिले से हूँ।
रुद्रप्रयाग के कौन से स्थान से हैं आप?
मैं गुप्तकाशी से हूँ।
तो आप गैरसैंण राजधानी को लेकर क्या विचार है आपके?
गैरसैंण तो राजधानी बननी चाहिए। जब उत्तराखंड आंदोलन लड़ा गया था उसमें ये साफ साफ लिखा गया था कि उत्तराखंड की जो राजधानी बनेगी वो गैरसैंण बनेगी।
CONGRESS के नेता किशोर उपाध्याय, हरीश रावत भी इस आंदोलन में शामिल हो रहे हैं, अजय भट्ट का संसद में बयान आया है, तो क्या लग रहा है इस बार सब एक बयान दे रहे हैं समर्थन में गैरसैंण के?
अरे सब बयान बयान तो बोलने के बयान है, ये ये तो बयान देते रहेंगे, मुंह से निकल गया अब यहाँ ये होगा ये होगा, जब गैरसैंण राजधानी बनेगी तो वहाँ के लोगों को रोज़गार मिलेगा। आज हम यहाँ पे नब्बे दिन हमको भी हो गए, हम एक सौ आठ से संबंधित है, नब्बे दिन हमको यहाँ धरने पे हो गए। आज को, कौन है वो नेता जो हमारे पास आया? BJP का एक भी नेता बोलो, हम उनके पास कौन सा हमारा विधायक है किसके पास नहीं गए? कोई विधायक ऐसा नहीं है जिसके पास हम अपनी फरियाद लेके नहीं गए। कोई विधायक हमारे पास इस धरने में नहीं आया। आज तक हमको यहाँ पे नब्बे दिन में हमारे हमारा रोजी रोटी कैसे चल रहा होगा वो हम ही जान रहे हैं।
तो आप पहाड़ों में राजधानी बनकर क्या रोजी रोटी के लिए कुछ अच्छा प्रयास हो पाए?
पहाड़ में पहाड़ में राजधानी बनेगी तो वहाँ के लोगों को रोज़गार मिलेगा।
तो
हमें ये लग रहा है जब से ये राजधानी बनी अठारह बीस साल हो चुके हैं और हमने पहले ही कह दिया था कि इससे सबसे पहले जो है उसका हिसाब किताब रखो गैरसैंण जो राजधानी पहाड़ में वैसे भी वहाँ जमती है, क्योंकि वहाँ के लोगों को विकास मिलेगा, वहाँ सब कुछ मिलेगा। ये नेता लोगों ने निर्गुण हरामियों ने ऐसा हाल कर दिया कि इन्होंने ना यहाँ का रखा ना वहाँ वहाँ के रखा। होगा एक दिन ऐसे ही, अगर इसको इस टाइम बन गई राजधानी तो ठीक है, नहीं तो इनका मैं भरोसा नहीं करूँगा किसी भी नेताओं का। और यहाँ जो है देहरादून तो ऐसा हो गया कि हर आदमी चाहता है कि सुविधाएँ यहाँ देहरादून में सब कुछ सुविधा है कि पहाड़ों में नहीं। अरे पहाड़ों में नहीं, जब तुम जाओगे तभी तो होगा वहाँ खुद।
2022 के विधानसभा चुनाव से पहले अगर नहीं बनती है गैरसैंण राजधानी तो क्या क्या संभावना है, क्या लग रहा है उस मूवमेंट से, क्या फ़र्क पड़ेगा?
ऐसे तो खैर कुछ नहीं, मेरे विचार में तो गैरसैंण गैरसैंण राजधानी बनेगी।
मेरा नाम नरेश चौहान है, चमोली कर्णप्रयाग।
कहाँ से रहने वाले हैं आप? तो क्या है गैरसैंण, आपका तो गृह क्षेत्र ही हुआ कर्णप्रयाग, तो क्या लगेगा आपको?
हाँ सर, वैसे गैरसैंण राजधानी बननी चाहिए। एक्चुअली ये है कि पहाड़ों का विकास तो अभी पूरी तरह से अभी भी नहीं हुआ है। जैसे आजकल बरसात का सीज़न है तो कई रोड ब्लॉकें होती हैं, कई आपदाएँ आती हैं, तो वहाँ की वैसे मूलभूत जो सुविधाएँ हैं पूरी तरह से पहाड़ वासियों के लिए नहीं बनी है और पूरी तरह से अभी ज़मीनी हकीकत पे तो नहीं होती है। बीच में 2013 में अभी जब आपदा आई थी इसी टाइम पे, बरसात के टाइम पे, जू, जून के टाइम पे आई थी, तो उसमें भी बहुत सारी उससे झेलना पड़ा था। तो अभी भी जैसे हम यहाँ पर शहरों में रह रहे हैं, अभी हम देहरादून में रह रहे हैं, तो यहाँ तो वैसे ही बोलने के लिए तो सुविधा तो है, पर पूरी पूरी तरह से यहाँ पे सुविधा ही नहीं है।
सत्येंद्र सिंह गोपेश्वर चमोली।
कहाँ से हैं आप? क्या क्या चाहते हैं आप, गैरसैंण राजधानी बने ना बने?
जब तक गैर से पहाड़ की राजधानी पहाड़ में न बने तब तक पहाड़ में विकास नहीं हो सकता है। हमारे स्वास्थ्य में विकास नहीं हो सकता है, शिक्षा में, रोड, सड़क, तब तक विकास नहीं होगा जब तक पहाड़ की राजधानी पहाड़ में न बने।
मेरा नाम सुशील सिंह केंदुरा, मैं उत्तराखंड बेरोजगार संघ का मीडिया प्रभारी भी हूँ। और मैंने
गैरसैंण को लेकर सवाल में आपसे,
गैरसैंण के लिए मैं बेरोजगार संघ का मीडिया प्रभारी रहा, तो मुझे जैसे ही संज्ञान में आया कि राजधानी को पहाड़ में ले जाने ही हमारे लिए सबसे बड़ी महत्वाकांक्षा ये है कि हमारा जो पहाड़ का युवा जो नशीली पदार्थ और अन्य चीज़ों का सेवन कर रहा है, वो इसी कारण कर रहा है कि वो देश विदेश में जाके वहाँ के रीति रिवाज सीख के वो क्या कर रहा है कि अपनी ज़िंदगी को व्यर्थ कर रहा है, क्योंकि वो बाहर देश विदेश में जा कर के पंद्रह बीस हज़ार रुपये कमा करके वो सोचता है कि आज तो मैं बड़े होटल में पहुंच चुका हूँ या बड़ी नौकरी में पहुंच चुका हूँ। वो पंद्रह बीस हज़ार इकट्ठे करके महीने की सैलरी एक बीस हज़ार मिलती है तो उसके लिए वो खुशी की महत्वाकांक्षा मानता है। पर लेकिन जब वो किसी बार बार एसोसिएशन में बैठता है तो पंद्रह हज़ार में उसको सिर्फ पाँच हज़ार ही बचत में मिलते हैं, क्योंकि दस पंद्रह हज़ार रुपये उसके वैसे ही दारू शराब में, नशे की लत में बिगड़ जाते हैं और अपनी ज़िंदगी को व्यर्थ करता है। तो मैं चाहता हूँ कि यदि मुख्यमंत्री जी और उत्तराखंड सरकार यदि होश में है तो पहाड़ों की राजधानी पहाड़ी में बनाएं, ताकि पहाड़ का युवा पलायन न करें और नशीली पदार्थों का सेवन बंद करें। हमारे उत्तराखंड को यदि बचाना, यदि उत्तराखंड के बचाना है तो हमारे युवा को यदि ज़िंदगी से निजात पाना है, ज़िंदगी को अगर सुख सुख शांति से जीने देंगे, जवानों की जो बेरोज़गार, हमारे बेरोज़गार संघ के भी युवा साथी हैं, काफ़ी लोग हमारे साथ हैं, जो कि सभी हमारे बेरोज़गार संगठन की पूरी टीम हमारी गैरसैंण राजधानी का सहयोग कर रही है। और हम सभी लोग, सभी कार्यकर्ता, सभी जो टीम मेंबर है, सभी लोग गैरसैंण राजधानी का मांग को हम भी पिचासी दिन के बाद जुड़े हैं। भले उस समय गैरसैंण राजधानी के पिचासी दिन हुए थे, उसके बाद हम भी समर्थन में पूरे आए हैं और हम अभी 315 दिन पूरे हो चुके हैं। हम लोग प्रत्येक दिन यहाँ पर समर्थन दे रहे हैं और हम अपनी राजधानी पहाड़ में ही चाहते हैं। मुख्यमंत्री जी से निवेदन है कि पहाड़ की राजधानी सिर्फ गैरसैंण बने और कहीं ना बने।
आज का बस ये बुलेटिन में इतने ही। आज आपन सुनिन लोगों की राय, आपन जानी कि लोग क्या, अ, मन से रख दिन। अगले का अगला एपिसोड में हम फिर आप दगड़ी बात करला, फिर आपका बीच में कुछ नई मुद्दा लौला, फिर क्या विषय पर बात करला, तब रह तो आप देखना रहा PahadKiBaat। अगर आप ये कार्यक्रम पसंद हो तो अपने दगड़ियों तक, अपने यार दोस्तों तक भी ये कार्यक्रम तक पहुँचाया। और साथ ही साथ अगर आप हमारी खबर अच्छी लग रही तो हमारा पेज तक जरूर लाइक करा। धन्यवाद। तब देखना रहा समाचार इंडिया, खबर से लेकर असर तक।